इलेक्ट्रिक व्हीकल आग लगने की घटनाओं पर सरकार सख्त हो गई है। रिपोर्ट की माने तो केंद्र सरकार ने इलेक्ट्रिक स्कूटर बनाने वाली कंपनियों ओला इलेक्ट्रिक, प्योर ईवी और ओकिनावा को नोटिस भेजा है। इन सभी कंपनियों से पूछा गया है कि क्यों उनके खिलाफ कार्रवाई ना की जाए। सरकार ने इन सभी कंपनियों को नोटिस का जवाब देने के लिए 30 दिन का समय दिया। इलेक्ट्रिक स्कूटरों में आग लगने की घटनाओं के बाद सरकार ने एक जांच पैनल का गठन किया था और उस जांच पैनल ने खराब बैटरियों को आग लगने की वजह बताया है। सर, सरकार एक Battery Swapping Policy पर भी बात कर रही थी, इस पैनल ने भी कहा है कि बैटरी का, उसका क्या हुआ?
दोनों तरफ से बात चल रही। पहली चीज़ तो ये कि जो स्कूटर्स में आग लगी और उसके बाद केंद्र सरकार ने एक जांच दल बनाया था, उसने सख्ती से का, से कारण पूछा है बैटरी सुरक्षा को लेकर, और बैटरी सुरक्षा को लेकर EV इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में ऊर्जा सुरक्षा को लेकर बहुत सारे सवाल हैं। Battery Swapping Policy पर हमारे पास अपडेट ये है कि कि लगभग भारत की Battery Swapping Policy फाइनलाइजेशन के करीब पहुंच गई। नीति आयोग ने ऐसा संकेत दिया है। बैटरी स्वैपिंग का मतलब यह है कि आप गाड़ी से बैटरी निकाल कर दे दें और दूसरी बैटरी स्वैप करके लगा लें और बैटरी तब तक चार्ज होती रहे।
ले लें
शुरुआती तौर पर इसका संकेत सरकार ने बजट में दिया था। माना जा रहा है कि शुरुआती तौर पर टू व्हीलर और थ्री व्हीलर्स के लिए Battery Swapping Policy पहले इंप्लीमेंट की जाएगी। इसके लिए कुछ स्पेसिफिकेशंस तय किए जाएंगे, जिन स्पेसिफिकेशंस को ऑटो कंपनियां यानी जो तिपहिया और दुपहिया वाहन बनाने वाली कंपनियां हैं उन्हें उसी स्पेसिफिकेशंस की बैटरी बनानी पड़ेगी, और जो चार्जिंग सर्विस प्रोवाइड करने वाला वाली कंपनियां या इंफ्रास्ट्रक्चर है जो चार्ज्ड बैटरी स्वैप करके देगा उन्हें भी एक स्ट्रक्चर इसका बनाना पड़ेगा। इस पर काफ़ी निगाहें हैं क्योंकि इसके बाद कम से कम जो सुरक्षा को लेकर आशंका चिंता है ई स्कूटर्स को ले को लेकर वो एक हद तक दूर होगी, क्योंकि भारत में तो अभी बैटरी बैटरी की तकनीक, उसकी सुरक्षा, उसकी स्वैपिंग कुछ भी स्टैंडर्डाइज नहीं है। तो ये पॉलिसी EV की दिशा में, इलेक्ट्रिक व्हीकल की दिशा में जाने जाने में काफ़ी महत्वपूर्ण और काफ़ी ज़रूरी साबित होगी। इसका इंतज़ार किया जा रहा है। हमें ध्यान रखना होगा कि भारत ने भी उस अंतर्राष्ट्रीय सहमति पर दस्तखत किए हैं जिसके मुताबिक 2050 तक भारत में, 2030 तक भारत में 50% वाहन सड़कों पर इलेक्ट्रिक व्हीकल से चलने वाले होंगे, जिसको 50-50 पॉलिसी कहा जा रहा है।
इलेक्ट्रॉनिक।